जयताला में मजदूरी मांगने के लिए घर से निकले युवक की हत्या कर दी गई। सोमवार सुबह शव मिलने पर घटना का पता चला। अनुमान है कि पारवे की रात में मजदूर की हत्या की गई है। मृतक भोजराज रामेश्वर डोमडे पन्ना से लेआउट सोनेगांव का है। पुलिस ने भोजराज के ठेकेदार और एक अन्य को पूछताछ के लिए हिरासत में लिया है। भोजराज गोंदिया के आमगांव का निवासी था। वह डेढ़ माह पूर्व ही पन्नासे लेआउट में रहने आया था। भोजराज आमगांव के वड़ाई नामक सेंटरिंग ठेकेदार के पास काम करता था। 27 अगस्त को पोले का पाड़वा था। भोजराज पत्नी को ठेकेदार से मजदूरी के पैसे लाना बताकर साइकिल से घर से निकला। उसके घर नहीं आने से चिंतित पत्नी ने 28 अगस्त को सोनेगांव थाने में शिकायत दर्ज कराई। सोनेगांव पुलिस ने ठेकेदार वाड़ई से संपर्क किया। उसने आमगांव में आने का बताकर भोजराज की जानकारी होने से इनकार कर दिया। जयताला के बाजार चौक के मैदान में लोग कचरा फेंकते हैं। सोमवार सुबह एक शख्स को सीमेंट के पाइप में शव नजर आया। उसने प्रतापनगर पुलिस को सूचना दी। पुलिस को पड़ताल में शव सोनेगांव से लापता भोजराज के होने का पता चला। सिर और गर्दन पर धारदार हथियार और पत्थर से वार कर उसकी हत्या की गई थी। शव से कुछ दूरी पर पत्थर पड़ा था। पुलिस ने तत्काल बाड़ाई और उसके मित्र बाहेकर को कब्जे में ले लिया। पुलिस को सीडीआर से बाड़ाई के nagpur में ही होने का पता चला। आमगांव में होने की झूठी जानकारी देने के संदर्भ में सवाल किए जाने पर वह संतोषजनक जवाब नहीं दे पाया। बाड़ाई और बाहेकर ने भोजराज की हत्या करने से भी इनकार कर दिया। देर रात तक पुलिस उनसे पूछताछ में जुटी हुई थी।
प्रतापनगर येथे एक मर्डरचे प्रकार काल समोर आली होती आणि त्यामध्ये तपास करून तीन आरोपीला अटक करण्यात आलेली आहे. काय घरा घरातूनच चे वादामुळे ही प्रकरण घडल्याची अ, सध्याचे तपासात निष्पन्न झालेली आहे. पुढील तपास त्यामध्ये चालू आहे. जसं मी सांगितले, तपास प्राथमिक स्टेजवर आहे. ही खरी गोष्टी आहे की ते अ, दोन दिवसापासून मिसिंग होता आणि मिसिंग झाल्यानंतर अ, पोलीस करून त्याचे शोध मोहीम सुरू होती. काल त्याचे डेड बॉडी आर पी नगर हद्दीत सापडली होती. त्याच प्रकरणात मर्डरचे गुन्हा दाखल करून तीन आरोपीला अटक करण्यात आलेली आहे आणि ते वैयक्तिक अ, विषयावर अ, ती झाल्याचे प्रथमदर्शनी दिसून येत आहे.
कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ अभिषेक पानसी, BCN news, nagpur.